जै मतादी नमस्ते तो आज की इस वीडियो में हम लोग सोमती अमोसया ब्रत कथा का सरवन करेंगे तो चलिए कथा को प्रम्भ करते हैं सोमती अमोसया का ब्रत सुहागन महिलाएं अपने पती की लंबी आयू के लिए रखती हैं अगर आप एब्रत रखती हैं तो इसकी सीधा असर आपके दामपत्य जीवन पर पड़ता है जिससे आपके दामपत्य जीवन में खुसी और सुक सम्रिधी बनी रहती है तो चलिए अब कथा को हम लोग शुरू करते हैं एक गरीव ब्रहामर पडिवार था उस परिवार में पती पत्नी के अलामा एक पुत्री भी थी वह पुत्री धीरे धीरे बड़ी होने लगे उस पूत्री में समय और बढ़ती उम्र के साथ सभी इस्त्रियोचित गुणों का विकास हो रहा था वह लड़की सुन्दर संसकारवान एवं गुडवान थी किन्तु गरीब होने कारण उसका विवार नहीं हो पा रहा था एक दिन उस ब्रहामर के घड़ एक साथु महराज पधारे ओ उस ब्रहामर के कन्या के सेवभाव से काफी परसन हुए कन्या को लंबी आयू का सिबात देते हुए साथु ने कहा कि इस कन्या के हथेली में विवाह योग रेखा नहीं है तब रहामर दम पती ने साथु से उपाय के बारे में पूछा कि कन्या ऐसा क्या करें जिससे कि उसके हाथ में विवाह योग बन जाए और उसका साधी हो ज जाती है जो बहुत ही अचार विचार और संस्कार संपन्त था पती पर आयन है यदि वह कन्या उसकी सेवा करें और वह महिला इसकी साधी में अपने मांग का सिंदुर लगा दे उसके बात इस कन्या कभी बाह हो तो इस कन्या का बैधब्य योग मिट सकता है साधु ने यह महिला कहीं आती जाती नहीं है यह बात सुनकर भ्रहामडी ने अपनी बेटी से धोबिन की सेवा करने की बात कहीं अगले दीन कन्या प्रात खाल हैं उठकर सोना धोबिन के घर जाकर साप सफाई और अन्सारे काम करके अपने घर वापस आजाती एक दिन सोना धोबिन अपनी बहु से पूछती है कि तुम तो सुबह ही उठकर सारे काम कर लेती हो और पता भी नहीं चलता बहु ने कहा माजी मैं तो सुचा कि आप ही सुबह उठकर सारे काम खुद ही खत्म कर लेती हैं मैं तो देर से उठती हूँ इस पर दोनों सासबहो निगरानी करने लगी कि कौन है जो सुबह ही घर का सारा काम करके चला जाता है कई दिनों बाद धोबीन ने देखा कि एक कन्या मुह बांधे अंधेरे में घर में आती है और सारे काम करने के बाद चली जाती है जब वह जाने लगी तो सोना धोबीन उसके पैरों पर गिर पड़ी पूछने लगी कि आप कौन है और आप इस तरह छुपकर मेरे घर की चाकरी क्यों करती है तब कन्या ने साधु दोरा कही गई सारी बात विस्तार से बता दी सोना धोबीन पती परायर थी उसमें तेज था वह तयार हो गई सोना धोबीन के पती थोरा अस्वस्त थे उसने अपनी बहु से अपने लोट आने तक घर परी रहने को कहा सोना धोबीन ने जैसे ही अपने मांग का सिंदुर उसका निया की मांग में लगाया उसका पती मर गया, उसे इस बात का पता चल गया, वो घर से निराजल ही चली थी, यह सोचकर की राष्टे में कहीं पीपल का पेम मिलेगा, तो उसे भौरी देकर उसकी प्रिकर्मा करके ही जल गरहन करेगी, उस दिन सुमतियम अस्या थी ब्रामर के घर मिले पुए पकवान की जगह उसने इत के तुक्रों से 108 बार भौरी देकर 108 बार पीपल के पेड़ की परिकर्मा की और उसके बाद जल गरहन किया ऐसा करते ही उसके पती के मुर्दा सरीर में वापस आ गई धोबिन का पती वापस जीवित हो उठा इसलिए सोमतियम अमौसिया के दिन से सुरू करके जो बेक्ती हर अमौसिया के दिन भौरी देता है उसके सुख और सवभाग में ब्रिधी होती है पीपल के पेंड में सभी दियों का बास होता है अतहा जो बेक्ती हर अमौसिया को न कर सके वह सोमबार को पढ़ने वाली अमौसिया यानि सोमतियम अमौसिया के दिन 108 बस्तियों की भौरी देकर सोना धोबिन और गौरी गणेश का फूजन करती है उसे अखंड सुभाग की प्राप्ति होती है ऐसी प्रचलित प्रंप्रा है कि पहली सुमबारी मौसिया के दिन धान पान हल्दी सिंदूर और सुपारी की भौरी दी जा सकती है उसके बाद की सुमतियम अमौसिया को अपने समर्थ के इसाब से फल मिठाई सुहाग समागरी खाने की समागरी जादी की भौणी दी जाती है और फिर भौणी पर चढ़ाया गया समान किसी सुपात्र ब्रहामड या ननद या भांजे को दिया जा सकता है तो भगवान आपकी सभी मनोकामना पुरि करें कथा संपन हुआ हर हर महादेव जै मता दिन आपका दिन सुभ हो इसी कामना के साथ जाए-जाए, सरी सी ताराम